थेल्लो, एंस्टुटैंट, हाओ आर यू? your class 4th Chapter 1st चैप्टर 1st में ट्वर्स्ट वो डेस्ट टापिके जनरेशन के जनरेशन ऑफ कंप्पूर सब्सक्राट उके, तो इसमें क्या बता गया है इसमें बता गया है कि हमने Iz önce jenarta जो हमने डिवायट की हैं computer को जने जन को first से चीप से क्या कि है किया है उसमें कौन-कौन से changes की हैं कौन से changed हुए हैं और उसमें हमने कौन-कौन सी help के दवरा डवल्ब किया है जैसे कि पहले smaller है powerful है effective है reliable है device यहत्ति सब करो हैं यह हमने हर चनले सन में यह हुआ कुछ ना कुछ चाले चीज साथ इसमें जाही हैं कि नीर चीज़ें जी लेड़ क्यों करें हैं क्यों किनके करें हैं शती हैं दो आफ कर दर आषाय में फैसें में हमारा फ्रस्ट चले संदिवाराब का सिपू का इसमें हम नें सब्सक्रार की तरह हो कीचकी में सब्सक्राइब तेकं में दोग तक 30 कोड का ऊंए भरासा और फोर सक्ञर मेंन अपन heck sole अगता है क्या की युजिशों कि प्वेक्या त्रफ चौलिक इसमें जो feature इसमें क्या-क्या मिला था, इसमें हमने क्या किया था, सबसे पहले vacuum tube का, में अन्यक्टिटी डम का यूज किया था, जिसने क्या कर सकता था, अपनी storage को store कर सकते थे, और इसको नहीं दे गया था है, इसमें binary code का program called machine language. में इसमें मसन्य लेंगवेज का यूज के गए था इसमें बांदरि कोड को भी प्रोग्राम किया गया था यह मारे क्या है यह कुछ कंप्रूटर से जो इस चैंप पे जो जैसे तो एक मों अरो यह सब क्या ईए यह अमारे कंप्टूटर हैं फर्स्ट जन्ने सान के अमाली स्टे जन्ने सान स्टार्ट हुई थी 1959 से 1965 तक तो इसमें क्या करे था है इसमें हमने प्रिम स्ट करें हैं कर और ता है उसके जहां च्छक़ यूज किया है था तो वेक्यूम वेक्यम टूब थोड़े बड़े साइज में थोड़े बड़े थी थोड़े महहंगे थी तो इसलिए इसमें क्या गया है second generation में हमने transistor का यूज किया गया इसको replace किया गया machine language with assembly language जो इसके features थे इसको किया गया machine language से अठाक कर assembly language से इसको यूज किया गया इसमें आप देख रहे हैं computer में printers का यूज को होने लगा था tab storage, disk storage, memory operator system and sorted program मतलब चुटे उटे program भी इसमें add होने लगे थे इसको high level language को क्या बोलते थे को बोल लिया for a tone का नाम दिया गया था इसमें IBM 1620, IBM 1794, CDC 1604 और CDC 3600, Univig 1108 यह सब क्या है इसके generation है इसमें कौन-कौन से computer का use किया गया था ओके यह आपको क्या हुआ फर्स्ट जन्रेस, second generation हो गया है आगे topic में आपको third, fourth, fifth generation का read कराएंगे आपको करना है इसको अच्छे से read करना है ओके थैंक्यू झाल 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 झाल झाल झाल